आप में से बहुत सारे लोगों ने मचलियों की बारिस के बारे में तो जरूर सुना ही होगा लेकिन क्या आपको पता है कि दुनिया में एक ऐसी भी जगह है जहां पर हर साल एक ही जगह पर मचलियों की बारिस होती है और क्या आपने कभी ऐसे पिरामिड को देखा है जो आप अभी वीडियो में देख रहे हैं इन पिरामिड के ऊपर इतने बड़े पत्थर को किस ने रखा और ये इतने बड़े पत्थर इतनी उचाई पर पहुंचे कैसे तो गैस आज के इस वीडियो में मैं आप के लिए दुनिया के दस ऐसे फिनोमेनाज के बारे में बताऊँगा जिनके बारे में आपने अब से पहले कभी नहीं सुना होगा और इनी दस फिनोमेनाज में से एक फिनोमेना ऐसा भी है जिसमें एक जगह पर सैतूत के पेन में से हमेशा ज़रने की तरह पानी बहता ही रहता है तो गैस वीडियो का इंड तक जरूर देखना क्योंकि आज कि इस वीडियो में आप सभी को बहुत ज्यादा मज़े आने वाले हैं तो चलिए स्टार्ड करते हैं हम अपनी आज की इस वीडियो को टॉप 10 नेचुरल फिनोमेनास इन द वर्ड वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपको ऐसी ही इंटरस्टिंग और नॉलेजिव इस ज्जील में आपको बहुत सारे पक्षियों के स्टैचो देखने को मिल जाएंगे जो पक्षि इस ज्जील के ऊपर से गुजरे होंगे और वो पत्थर बन गए कोई भी इस ज्जील के बारे में आज तक ये पता नहीं लगा पाया कि इस ज्जील के ऊपर से गुजरने व अब से पहले कभी ऐसे फिनोमेना के बारे में सुना था इसके लिए वीडियो पर एक लाइक तो बनता है बारिस के समय में कभी-कभी ओले गिरते हुए तो आप सभी ने देखे ही होंगे और उस टाइम पर आपने काफी इंज्वाई भी किया होगा लेकिन 8 फरवरी 2008 ओले भी पड़ रहे थे लेकिन कुछ समय के बाद ही इन छोटे-छोटे ओलों ने अपना एक आकरमक रूप धारण कर लिया और तेज हबा के साथ-साथ एक टेनिस बॉल जितने बड़े ओले गिरने लगे ये ठोस ओले इतने बड़े थे कि अगर ये ओले किसी के सर में भी लग जाएं तो उसका सर ही फट दाए ये ओले जहाँ पर भी गिर रहे थे बहाँ पर इनकी बज़ा से भारी नुकसान ही हो रहा था कुछ गारियों का तो इतने बड़े ओलों की बज़ा से काच के सीसे भी तूट गए बहुत से लोगों को चोटे भी आई और कुछ लोगों को सीरियस इंजरीज भी हुई ऐसी घटना दुनिया में कई बार देखी जा चुकी है लेकिन उन जगह उपर अर्जेंटीना जितने बड़े ओले कभी नहीं देखे गए गुल्फ ऑफ अलस्का में एक ऐसी जगह मोजूद है जहां पर दो समुन्दर मिलते हुए तो दिखाई देते हैं लेकिन ये दोनों समुन्दर आपस में कभी भी मिक्स नहीं होते जैसा कि आप अभी वीडियो में देखी रही होंगे जिसमें एक साइड का पानी नीले रंग का है और दूसरे साइड के पानी का रंग हलका नीला है जो कि गंदा पानी जैसा लग रहा है इस समुदर में आप आगे भी चलते चले जाओगे तो भी ये समुदर आपको आपस में मिलते हुए नहीं दिखाई देंगे इन दोनों समुदर में जो पानी ग्लेसियर से निकलता है उस पानी का कलर हलके नीले रंका होता है जो कि कुछ हद तक गंदे पानी की तरह दिखाई देता है और जो पानी नदियों से समुदर में आता है उसका रंग गहरा नीला होता है रिसर्चर्स का मानना है कि इस जगह पर खारे और मीठे पानी का होना और टेंपरेचर का अलग होना यही खास बजा है जो कि दोनों समुद्रों को आपस में नहीं मिलने देते यह पूरा बॉर्डर 800 किलोमेटर लंबा है और इस पूरे बॉर्डर पर कोई भी ऐसी जगह मौजूद नहीं है जहां पर यह दोनों समुद्र आपस में मिक्स हो रहे हो नमर सेविन पर है नॉर्वेगें डेड हेरिंग्स 2012 में 20 तन से भी ज़्यादा हेरिंग्स मचलियां नौर्थ नौर्वे के किनारे पर मरी हुई मिली और यह सारी मचलियां बहां से रात उ रात गाइब भी हो गए यह इतना बड़ा हलसा क्यों और कैसे हुआ इसके बारे मे इस घटना को अपने experience के base पर बताया लेकिन कोई भी इस घटना को सही से explain नहीं कर पाया कि 20 तन से भी ज़्यादा मचलियां किनारे पर आकर कैसे मर गई और वो सारी के सारी मचलियां बहां से रात उ रात गाइब कैसे हो गई 2009 में एक 2012 नाम की movie release हुई थी जिसे आप में से बहुत सारे लोगों ने देखा भी होगा जिस movie में दिखाया गया था कि 2012 में पूरी दुनिया खतम हो जाएगी और ये इतनी सारी मचलियों की death भी जनवरी 2012 में ही हुई थी तो बहुत सारे लोग इस बात को मानने लगे थे कि 2000 बारे में दुनिया खतम होने बाली है कुछ एक्सपर्ट्स ने बताया कि ये मचलिया तेज तूफान की बजह से किनारे पर आ गई होगी तो कुछ का मानना है कि किसी बड़ी सिकारी मचली ने इन सभी मचलियों का पीछ नमर्ब शिक्स पर है रिंगिंग रॉक पेंसिलबेनिया में पहाडों की चोटी पर एक रहिस में चट्टानों से भरा हुआ छेतर है और इसके बारे में कोई भी नहीं जानता कि ये चट्टाने यहाँ पर क्यों और कैसे आई ये चट्टाने इसलिए लोगों के लिए रहि पर किसी म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंटल की तरह आवाज आती है और यहां की हर चट्टान की अपनी एक अलग आवाज है लोग यहां आकर इन्हें खूब इंजवाय करते हैं और सिर्फ यही नहीं दुनिया भर में ऐसी चट्टाने पाई जाती हैं और अपने इंडिया में भी आपको ऐसी चट्टाने देखने को मिल जाएंगी जिसका यूज पिलर के तौर पर कई सारे मंदिरों में किया गया है लेकिन इन चट्टानों से ऐसी अबाज आती कैसे है इस पर साइंटिस्टों का अलग-अलग मानना है कुछ का मानना है कि ये चट्टाने डाइवेस से बनी हुई है जो कि अर्थ के कोस्ट में पाये जाता है और इनके अपने खास स्ट्रक्चर की बजह से इनकी आवाज निकलती है दूजरी थियोरी के अंजार एक चट्टान पर चोट मानने से एक लोग-फ्रिक्वेंसी का साउंड निकलता है जो कि हम नहीं सुन सकते लेकिन बार-बार कई चट्टानों पर चोट मानने से सारी frequencies आपस में interact होती हैं और वो sound बढ़ जाता है इसलिए हमें ऐसी आबाद सुनाई देती है लेकिन इस पर स्योर कोई भी नहीं है इसलिए ये आज तक एक रहसे बना हुआ है नमबर 5 पर है सनाई टाइम पिसका रिवर ये एक ऐसी रिवर है जिसे उवलती हुई रिवर के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि ये रिवर दुनिया की एकलोती वॉयलिंग रिवर है इस रिवर की लंबाई 6.4 किलोमीटर है और इस रिवर में आज तक जो भी जीब गिरा व से बॉयलिंग रिवर के नाम से जाना जाता है सैंटिस्टों के अनुसवार ऐसी किसी उबलती हुई नदी का होना इंपॉसिबल है बस एक ही कारण है जिससे कोई नदी इतना जादा उबल सकती है वह है कि नदी के आस-पास कोई एक्टिव ज्वाला मुगी होनी चाहिए ल इस नदी में कोई अगर आधा सेकेंड के लिए भी अपना हाथ या पैर इस नदी के पानी में डुबो दे तो हाथ पर जलने के थर्ड डिग्री घाव हो जाएंगे इस नदी में किसी के भी गिरने से मौत हो सकती है नमबर 4 पर है मोविल केव 1986 में एक कंस्ट्रक्शन के दोरान खुदाई में कुछ वरकर्स को दुनिया की सबसे अजीबो गरीब एक गुफा मिली जो पूरी तरह से बंद थी ये गुफा रोमानिया में मौझूद है इस गुफा से रिलेटेड एक बहुत ही इंटरस्टिंग बात है जो है कि ये गुफा पिछले 55 लाख सालों से ऐसे ही बंद थी सदियों से इस गुफा में हवा और सनलाइट भी नहीं पहुँची थी वरकर्स को खुदाई के दौरान जब ये केव मिली तो उन्होंने देखा कि इस केव के अंदर एक लेक भी है जो कि पानी की बजाए सल्फियूरिक एसेट से भरी हुई है और इसे गुफा में बहुत सारे जहरीली गैसे भी मौझूद थी लेकिन इस गुफा में इतनी जहरीली गैसे होने के बाद भी इसमें कुछ छोटे वैक्टिरिया और जलिये जीब भी मौझूद थे जो कि जहरीली गैस के साथ 55 लाख सालों से यहाँ पर जी रहे थे इस गुफा में मौझूद जीब को पहले कभी धर्ती पर नहीं देखा गया था इन अजीबों करीब जानवरों ने लोगों को सोचने पर मजबूर कर दिया कि इन जीबों ने इतनी जहरीली जगह पर इतने लाखों सालों तक सर्वाइव कैसे किया नमर 3 पर है ट्री वाटरफॉल मोंटे नीग्रो के गाउं दिनों सामें एक सेंतूत के पेड़ से जरने की तरह पानी निकलता है जिसे देखने के बाद बहुत से लोग हैरान हो जाते हैं कि ये क्या और कैसे हो रहा है आप में से भी बहुत सारे लोग इसके बारे में सोच रहे होंगे कि आखिर इस पेड़ में से जरने की तरह पानी क्यों निकल रहा है जब भी इस गाउं में भारी बारिस होती है तो ये सेंतूत का पेड़ एक जरने में बदल जाता है लेकिन ये कोई चमतकार नहीं बलकि एक नेचुरल फिनॉमिना है होता ये है कि जब बारिस होती है तो जमीन में मौझूद पानी का लेवल थोड़ा बढ़ जाता है और ज्यादा दवाब बनाता है जो पेड़ की तने से होते हुए खोगली जगह से बाहर निकलता है लेकिन ये कोई अकेला नहीं है कई सारे बड़े बड़े जंगलों में भी पेड़ पर ये पानी की तरह देखने को मिलता है बैसे ये फनोमेना देखकर आपको कैसा लगा ये मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताना नमर टूपर है अर्थ पिरामिट गाइस इन्हें देखने के बाद आपको लगेगा कि इन चटानों के ऊपर इतने बड़े बड़े पत्थरों को किसने रखा होगा और इतनी उचाई पर इन पत्थरों को पहुचाया कैसे गया क्योंकि नीचे की जगह तो पूरी तरह खाली ही है तो या तो इन बड़े बड़े पत्थरों को इन चोटियों पर रखा गया होगा या फिर कुदरती तरीके से ये पत्थर इन चोटियों पर रखे होंगे लेकिन ऐसा हुआ कैसे इटली के साउटेल रोल में मौझूद ये अजीबो करीब चटाने अर्थ पिरामेड के नाम से जानी जाती है इन चटानों के ऐसे बनने का में रीजन तेज बारिस और सूखा है पहाड़ी इलाकों में तेज बारिस जब जमीन को काटती है तो उस समय ये ऐसी चटाने बनती हैं ये चटाने ऐसी जगह पर होती है जहां तेज हवावी इन्हें जादा नुक्सान नहीं पहुचा सकती इन पहाड़ों को पिरामेड जैसी सेफ देने में इन बड़े बड़े पत्थरों का खास रोल होता है क्योंकि ये मिट्टी के पहाड बड़े तो नहीं लेकिन दुङा में एक जगह ऐसी भी है जहांपर कोई एक बार नहीं बलकी हर साल मचलीयों की बारिस होती है और वो भी एक ही जगह पर पिछले 100 सालों से भी ज्यादा समय से यहाँ पर हर साल मचलियों की बारिस होती है यह जगह मेक्सिको के पास इस्तित है यहाँ के इस्थानी लोगों के मताविक 18 वी सदी के लोग यहाँ पर भूके मर रहे थे फिर एक पादरी ने यहाँ पर 3 दिन तक मनत मागी तो उसकी दुआ की बजह से यहाँ मचलियों की बारिस होती है ऐसा वहाँ के इस्थानी लोगों का मानना है कुछ सेंटिस्ट के मताविक यहाँ ऐसा बाटर स्पॉट की बजह से होता है क्योंकि यह बारिस्पॉट समुद्र पर बनते हैं समुद्र के पानी में मचलियां होती है और यह बारिस्पॉट समुद्र से उड़ता हुआ उपर बादल में चला जाता है और यह बारिस की तरह उस जगह पर परस्ते होंगे लेकिन यहां सबसे बड़ा सवाल ये खड़ा होता है कि समुदर से 200 किलोमेटर की दूरी पर मौजूद इस सहर में एक ही जगह पर बारिस क्यों होती है और ऐसा होता भी है तो मचलियों के साथ दूसरे समुदरी जीब इस जगह पर क्यों नहीं गिरते जैसे मेंधक के कड़ा और भी समुदरी जीब होते हैं जो कि समुदर में पाय जाते हैं इसलिए ये जगह आज भी एक अंसुलजा रहस है बैसे गाइज आपको इन सभी फिनोमेनाज में से सबसे बेस्ट फिनोमेना कौन सा लगा और क्या आपने आसमान से मचलियों की वारिस होते हुए देखा है या कभी इसके वारे में सुना है ये मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताना और क्या आपको इन नीचुरल फिनोमेनाज की वीडियो का पार्ट टु चाहिए ये भी मुझे नीचे कमेंट करके बताना जरूर कर लेना तो मिलते हैं एक और नई इंटरस्टिंग वीडियो के साथ तब तक के लिए बाए